वेलकम फ्रेंड्स। तो देखिए मुझे अभी एक कमेंट आया था कि सर agriculture Income का illustration 7, 8 और 9 सॉल्व करा दीजिए। तो चलिए आज मैं इस लेक्चर में आपको वही सॉल्व कराऊँगा, ठीक है। तो देखिए जो हमारा illustration 7, 8 और 9 है वो partly agriculture Income पर बेस्ड है। तो पहले हम न्यूमेरिकल स्टार्ट करने के पहले समझेंगे कि भाई जो हमारा partly agriculture Income है वो क्या होता है, ठीक है। देखिए partly agriculture Income, तो समटाइम्स क्या होता है, there is a composite income. Composite means income का जो कुछ पार्ट होता है वो agriculture से रिलेटेड होता है और कुछ पार्ट किससे रिलेटेड होता है हमारा नॉन agriculture से, ठीक है। कुछ कंपोजिट इनकम होती है जिसमें कुछ पार्ट हमारा agriculture से रिलेटेड होता है और जो कुछ पार्ट है वो नॉन agriculture से रिलेटेड होता है। तो ऐसी जो इनकम होती है वो हमारी क्या होती है, partly agriculture Income. जैसे सपोज अगर हम एग्जाम्पल लें शुगर फैक्ट्रीज का, ठीक है, अगर हम शुगर फैक्ट्रीज का एक एग्जाम्पल लें तो देखिए सपोज आपका एक agriculture लैंड है, ठीक है, आपका खुद का है, ओन agriculture लैंड। इस पर आप क्या कर रहे हो भाई, शुगर केन प्रोड्यूस कर रहे हैं, ठीक है। आप क्या कर रहे हैं इस पर, शुगर केन आप प्रोड्यूस कर रहे हैं और साथ ही में आपकी एक फैक्ट्री है जहाँ से आप क्या बना रहे हैं, शुगर प्रोड्यूस कर रहे हैं, ठीक है। तो अब आप क्या कर रहे हैं कि भाई जो शुगर केन है वो आप खुद के ऑन लैंड के प्रोड्यूस करके यूज कर रहे हो फैक्ट्री में शुगर बनाने के लिए। तो यहाँ पर जो फैक्ट्री वर्क आ गया तो हमारा नॉन agriculture का पार्ट है, एंड यहाँ पर जो ऑन लैंड हम यूज कर रहे हैं शुगर केन प्रोड्यूस करने के लिए वो agriculture पार्ट है। तो मीन्स अब यहाँ पर जो शुगर सोल्ड करने से जो इनकम हमें आएगी वो कैसी होगी, मिक्स इनकम होगी, कंपोजिट इनकम होगी, मीन्स जिसमें कुछ पार्ट agriculture का होगा और कुछ पार्ट नॉन agriculture का। तो जो ऐसी इनकम है वो होती है हमारी नॉन वो partly agriculture Income, ठीक है। चलिए तो अब हम देखते हैं यहाँ पर एक तीन टाइप की इनकम है जिनके जो रेट है वो पहले से ही प्री डिसाइडेड है कि अगर इनसे हम इनकम अर्न करते हैं तो कितना agriculture होगा और कितना नॉन agriculture होगा, ठीक है। तो इसमें हमारा फर्स्ट जो है वो हम देखते हैं हमारा इनकम फ्रॉम टी, ठीक है। पहला हम देखते हैं इनकम फ्रॉम टी। टी को भी आप क्या कर रहे हो, ग्रो कर रहे हो एंड प्रोड्यूस कर रहे हो, दोनों वर्ड आएँगे यहाँ पर। ग्रो का मीन्स आपके खुद के टी के स्टेट्स हैं, मीन्स बागान है जहाँ पर आप चाय पत्ती को उगा रहे हो, देन आप उससे क्या कर रहे हो, उसको फैक्ट्री में ले जाकर के आप उसको पैकिंग करके सोल्ड कर रहे हैं। तो यहाँ पर क्या दोनों एक्टिविटीज आ जाएँगी, agriculture और नॉन agriculture. तो ऐसा जो इनकम अब इससे जो हमें रिसीव होगी वो क्या होगी, partly agriculture. तो टी के केस में फिक्स है, 60% जो इनकम होता है वो हमारा agriculture एज्यूम किया जाता है और 40% जो रिमेनिंग इनकम होता है वो नॉन agriculture होता है, ठीक है। ऐसे ही सेम होता है हमारा रबर के केस में कि अगर आप रबर को भी भाई ग्रो कर रहे हो एंड प्रोड्यूस भी कर रहे हो, ठीक है, अगर हम उससे ग्रोन अकेला लिखा हो इट मीन सिर्फ agriculture एक्टिविटीज है तो वो पूरा agriculture का पार्ट होगा। अगर सिर्फ प्रोड्यूस अकेला इट मीन पूरा नॉन agriculture का, बट अगर दोनों वर्ड मीन से partly agriculture है। तो रबर के केस में क्या होता है भाई, जो 65% इनकम होती है वो agriculture होती है और जो 35% इनकम होती है वो नॉन agriculture होती है, ठीक है। चलो थर्ड आता है हमारा कॉफी, ठीक है, कि हम कॉफी को भी ग्रोन कर रहे हैं एंड क्योर्ड कर रहे हैं। क्या, ग्रोन एंड क्योर्ड, भाई उसको ग्रो करके देन क्योर्ड मीन्स उसमें से जो भी उसको साफ करके क्लीन करके हम उसको सोल्ड कर रहे हैं। तो यहाँ पर क्या होता है, जो सेवेंटी फाइव परसेंट जो हमारा पार्ट होता है वो agriculture Income का होता है और जो ट्वेंटी फाइव परसेंट पार्ट होता है वो नॉन agriculture Income का होता है, ठीक है। अब कॉफी में दो केस होते हैं। पहला केस तो ये हो गया कि भाई आप सिर्फ क्या कर रहे हैं यहाँ पर, ग्रो कर रहे हैं इसको एंड क्योर्ड कर रहे हैं, ठीक है, सिर्फ दो एक्टिविटीज, ग्रोन एंड क्योर्ड। अब इसमें एक केस आता है कॉफी में सेकंड कि आप कॉफी को क्या कर रहे हैं, ग्रोन एंड क्योर्ड के साथ साथ आप ग्रो एंड क्योर्ड तो कर ही रहे हैं, इसके साथ साथ आप इसको क्या कर रहे हो, रोस्ट कर रहे हो, रोस्टेड एंड ग्राउंडेड। आप रोस्ट करके इसका ग्राउंडेड मीन्स क्या बना रहे हैं, पाउडर बना रहे हैं। तो ये जो कॉफी पाउडर आते हैं ना वो, तो ऐसे केसेस में क्या होता है, जो सिक्सटी परसेंट इनकम है वो agriculture होती है एंड जो फोर्टी परसेंट इनकम है वो नॉन agriculture होती है, मीन्स टी वाला रेट यहाँ पर एप्लीकेबल होगा। क्लियर है तीनों केसेस में कि किसमें कितना रेट agriculture होगा और किसमें कितना नॉन agriculture होगा, ठीक है। चलिए अब हम अपने न्यूमेरिकल पर आते हैं कि न्यूमेरिकल जो illustration 7 है उसमें को हम कैसे सॉल्व करेंगे। देखो सबसे पहले हम illustration 7 सॉल्व कर रहे हैं। यहाँ पर देखिए क्या क्या दिया है, Mister Tony had estates in rubber, tea and coffee, he derives income from them. उन, देखिए उनके भी क्या है, स्टेट्स मीन्स बागान है, रबर के भी, टी एंड कॉफी के भी, उससे इनकम ड्राइव कर रहे हैं। He has also a nursery wherein he grow plants and sell them. For the previous year ending 31 March 2023, he furnished the following particulars of his sources of income from estates and sale of plants. Manufacture of rubber 5 lakh, manufacture of coffee grown and cured three lakh fifty thousand, manufacture of tea 7 lakh, sale of plants from nursery 1 lakh. You are requested to compute the taxable income for the assessment year 23 to 24. चलिए इसको हम सॉल्व करते हैं। देखिए तो उन्होंने पहले ही ऊपर दे दिया कि भाई उनके स्टेट्स हैं, इसमें agriculture एक्टिविटीज का पार्ट आ गया, देन यहाँ पर इसलिए उन्होंने सिर्फ मैन्युफैक्चर वर्ड लगाया, ठीक है। अगर ये नहीं दिया होता कि भाई उनके स्टेट्स हैं सिर्फ मैन्युफैक्चर होता तो मीन्स पूरा आपका नॉन agriculture होता, बट यहाँ पर दिया है कि भाई उनके स्टेट्स हैं एंड बाद में वो उससे क्या कर रहे हैं, मैन्युफैक्चर कर रहे हैं। इसको हम सॉल्व करते हैं, ठीक है। देखिए computation of टैक्सेबल इनकम। देखिए टैक्सेबल इनकम का मीन्स क्या है, जो agriculture Income होती है वो कैसी इनकम होती है, टैक्स फ्री इनकम होती है। मीन्स यहाँ पर जो मैं इनकम निकालनी है वो कैसी निकालनी है, नॉन agriculture की। जो टैक्सेबल है वो कौन सी इनकम होती है, नॉन agriculture. तो हम पहले बात करते हैं मैन्युफैक्चर ऑफ रबर, ठीक है, रबर। तो देखिए अभी हमने लास्ट ही अभी बताया था कि भाई रबर के केस में कितना नॉन agriculture का पार्ट होता है। देखिए रबर के केस में कितना होता है, thirty five percent, means thirty five percent क्या होता है नॉन agriculture, और सिक्सटी फाइव परसेंट होता है रबर के केस में agriculture. तो हमें नॉन agriculture पार्ट निकालना है, तो हम क्या करेंगे यहाँ पर फाइव लाख का कितना फाइंड करेंगे, थर्टी फाइव परसेंट फाइंड करेंगे, ठीक है। फाइव लाख का कितना फाइंड करेंगे हम, थर्टी फाइव परसेंट। तो जो हमारा टैक्सेबल इनकम होगा रबर का वो कैलकुलेट होके आ जाएगा। तो ये कितना आएगा, इसको कैलकुलेट कीजिए, ठीक है। तो फाइव लाख का थर्टी फाइव परसेंट हमारा आएगा वन लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड, कितना, one lakh seventy five thousand, ठीक है। अब ऐसे ही सेम हमें किसका करना है, manufacture of coffee grown and cured. देखिए सिर्फ ग्रोन एंड क्योर्ड है, यहाँ पर रोस्टेड नहीं है ना ग्राउंडेड है। इट मीन्स यहाँ पर कौन सा रेट एप्लीकेबल होगा, सेवेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव वाला। मीन्स रब कॉफी के केस में क्या होता है भाई, मैन्युफैक्चर ऑफ कॉफी, कॉफी के केस में ट्वेंटी फाइव परसेंट नॉन agriculture होता है और सेवेंटी फाइव परसेंट agriculture. तो यहाँ पर हम कितना सिर्फ निकालेंगे, twenty five percent three lakh fifty thousand का, क्योंकि हमें सिर्फ नॉन agriculture का पार्ट निकालना है, वही टैक्सेबल होता है। तो थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड का और ट्वेंटी फाइव परसेंट होता है हमारा eighty seven thousand five hundred, ठीक है। नेक्स्ट करते हैं, नेक्स्ट देखिए क्या दिया है यहाँ पर, मैन्युफैक्चर ऑफ टी। तो हम टी के केस में देखते हैं भाई कितना रेट एप्लीकेबल होता है। टी के केस में सिक्सटी परसेंट agriculture होता है और फोर्टी परसेंट नॉन agriculture होता है। तो मैन्युफैक्चर ऑफ टी, तो हम यहाँ पर फोर्टी परसेंट निकालेंगे सेवन लाख का। देखिए सेवन लाख का फोर्टी परसेंट कितना आएगा, ये होगा हमारा टू लाख एट्टी थाउजेंड, ठीक है। अब इसके बाद क्या दिया है यहाँ पर, देखिए इसके बाद दिया हुआ है sale of plants from nursery. अब देखिए हम क्या कर रहे हैं, प्लांट्स को डायरेक्टली नर्सरी से सोल्ड कर रहे हैं, तो पूरा का पूरा पार्ट किसका है, agriculture एक्टिविटी का। यहाँ पर नॉन agriculture ऐसा कुछ नहीं हो रहा है। तो मीन्स हमारा agriculture Income है, और agriculture Income क्या होती है, एग्जेम्प्ट होती है, मीन्स टैक्स फ्री होती है। हमें सिर्फ यहाँ पर टैक्सेबल फाइंड। देखिए तो sale of plants from nursery ये हमारा क्या आ जाएगा, इसमें कुछ भी नहीं आएगा, ठीक है, क्योंकि पूरा का पूरा क्या है हमारा एग्जेम्प्ट रहता है, क्योंकि agriculture Income, और हमें सिर्फ टैक्सेबल फाइंड करना था। तो हम क्या करेंगे, इन सभी का टोटल कर देंगे, जो भी टोटल होगा वो हमारी टोटल टैक्सेबल इनकम आ जाएगी। इसका टोटल होगा five lakh forty two thousand five hundred rupees, ठीक है। हमारी क्या होगी टोटल टैक्सेबल इनकम।
ठीक है, क्लियर हो गया सभी को। बस इसमें और हमें कुछ भी नहीं करना था। मेन पॉइंट क्या था कि हमें ये रेट याद रखने की भाई रबर के केस में कितना टैक्सेबल होता है और कितना agriculture होता है, कॉफी के केस में कितना agriculture नॉन agriculture होता है, एंड टी के केस में कितना agriculture Income होता है और कितना नॉन agriculture Income होता है। ठीक है, चलिए कंप्लीट हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन illustration 8 हमारा। ठीक है, देखिए तो यहाँ पर क्या क्या गिवन है, यहाँ पर दिया हुआ है a sugar factory crushed 41,000 quintals of sugar cane. ठीक है, क्या कर रहे हैं, 41,000 क्विंटल शुगर केन को क्रस्ट किया गया। ठीक, आगे है during the previous year out of which 6,000 quintal of sugarcane was produced on its own farm at a cost of thirteen lakh twenty thousand. अब देखिए यहाँ पर कि भाई 41,000 total, 41,000 quintal total sugar cane को क्रस्ट किया गया, जिसमें से 6,000 क्या किया हमने खुद की फार्म पर प्रोड्यूस किए हैं। ठीक है, कितनी कॉस्ट पर, 13,20,000 की। The remaining sugar cane was purchase from the market at the following rates. और हमने जो रिमेनिंग है, देखिए 41 में से हमने वही 6 तो खुद प्रोड्यूस की, इट मीन्स रिमेनिंग कितना बचा 35,000। तो 35,000 क्विंटल हमने क्या की मार्केट से परचेज की। देखिए अलग अलग रेट पर मिला है। 20,000 क्विंटल जो शुगर केन मिले हैं वो 279 पर क्विंटल के रेट से मिले हैं। 5,000 जो क्विंटल है वो 282 पर क्विंटल के रेट से मिला, एंड 10,000 क्विंटल शुगर केन 288 पर क्विंटल के रेट से हमें मिले हैं। During the previous year the factory earn earn total profit of rupees 5 lakh. Previous year में फैक्ट्री ने टोटल प्रॉफिट कितना अर्न किया, 5 लाख का। You are required to compute separately the agriculture and non agriculture income. देखिए क्योंकि यहाँ पर खुद का ओन फार्म की बात आ गई है, इट मीन्स यहाँ और हम क्या कर रहे हैं, फिर शुगर केन से शुगर प्रोड्यूस कर रहे हैं फैक्ट्री में ले जाकर, तो हमारा partly agriculture Income का पार्ट है। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, सेपरेटली अब कैलकुलेट करना है agriculture और नॉन agriculture Income को। ठीक है, देखो तो यहाँ पर अब पहली बात सबसे मेन चीज क्या है कि भाई जो हमने 6000 क्विंटल खुद के फार्म हाउस पर, खुद के जो लैंड थी, agriculture लैंड थी, उसमें हमने प्रोड्यूस किए हैं, तो अब हम इसका रेट कैसे फाइंड करेंगे भाई? जो हमने मार्केट से लिया वो तो ठीक है, और मार्केट में भी अब क्या तीन रेट दिए गए हैं, तो इसका हम कॉस्ट कैसे पता करेंगे कि भाई एक्चुअल में इसका मार्केट में क्या रेट होगा। हमें मार्केट का रेट तो इसका जानना पड़ेगा, तभी पता पर आ, कर पाएंगे कि भाई जो कॉस्ट है उससे हमें कितने ज्यादा का लॉस या प्रॉफिट हो रहा है, है ना। और मार्केट पर भी अगर कोई एक रेट होता तो हम डायरेक्टली उससे मल्टीप्लाई कर देते, बट यहाँ पर तीन रेट हैं, तो जब तीन रेट है तो हम ए, हमें तो कोई एक रेट से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हम तीनों का एक एवरेज फाइंड करेंगे। ठीक है, यहाँ पर हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम इसका एवरेज फाइंड कर लेते हैं। देखो तो यहाँ पर निकाल लीजिए कॉस्ट ऑफ शुगर केन।
जो भी शुगर केन की कॉस्ट है, ठीक है, sugar cane purchased from market, जो हमने मार्केट से परचेज की उसके हम कॉस्ट फाइंड करते हैं सबसे पहले। देखिए तो ट्वेंटी थाउजेंड क्विंटल किस रेट से हैं, टू सेवेंटी नाइन पर क्विंटल के, फाइव थाउजेंड थे टू एट्टी टू पर क्विंटल एंड टेन थाउजेंड थे टू एट्टी एट पर क्विंटल के रेट से। तो twenty thousand into two seventy nine कीजिए तो टोटल जो कॉस्ट है वो निकल आएगी, वो होगा आपका फिफ्टी फाइव लाख एट्टी थाउजेंड, ठीक है। ऐसे सेकंड वाले का कीजिए, five thousand into two eighty two तो आ गए फोर्टीन लाख टेन थाउजेंड। ऐसे थर्ड वाले का कीजिए तो ये आ जाएगा twenty eight lakh eighty thousand. चलिए देखिए अब हम क्या करेंगे, अब हम इन तीनों का टोटल कर लेते हैं। तो जो भी भाई टोटल कॉस्ट हमें मार्केट से thirty five thousand sugar cane quintal purchase करनी कॉस्ट है वो निकल आएगी, तो टोटल आएगा इसका ninety eight lakh seventy thousand, ठीक है। It means market से जो हमने थर्टी फाइव थाउजेंड क्विंटल, देखिए twenty plus five plus ten total कितना थर्टी फाइव, मीन जो हमने मार्केट से thirty five thousand quintal sugar cane purchase किए हैं वो टोटल कितने प्राइस पर मिले हमें, ninety eight lakh seventy thousand का पर, ठीक है। तो हम इसका क्या करेंगे, इसका हम एक एवरेज कॉस्ट फाइंड कर लेते हैं। क्या फाइंड कर लेंगे, एक एवरेज कॉस्ट फाइंड कर लेंगे। Then हम उससे अपने जो हमने खुद के फार्म पर प्रोड्यूस किए तो उसकी हमें कॉस्ट पता चल जाएगी, ठीक है। कॉस्ट नहीं, हमें कॉस्ट तो दी है थर्टीन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, हमें उसका जो मार्केट वैल्यू है वो पता चल जाएगा, ठीक। तो इसका हम एवरेज प्राइस निकालते हैं। देखो एवरेज मार्केट प्राइस फाइंड कर लेते हैं शुगर केन का। देखिए एवरेज मार्केट प्राइस कितना होगा, फिर total ninety eight lakh seventy thousand cost आई है कितने की, थर्टी फाइव थाउजेंड क्विंटल की। तो डिवाइड कर दीजिए तो जो पर क्विंटल का जो एवरेज कॉस्ट है वो निकल के आ जाएगा हमारे, आएगा टू एट्टी टू रुपीज, ठीक है। It means कि जो भाई तीन अलग अलग रेट थे, जब हमने इसका क्या निकाला, एक एवरेज फाइंड किया तो कितना आया टू एट्टी टू पर क्विंटल, ठीक है। तो अब हम जो हमने सिक्स थाउजेंड क्विंटल अपने खुद के फार्म पर प्रोड्यूस किए थे, तो अब हम इससे अपने इसकी वैल्यू फाइंड कर लेंगे कि भाई मार्केट में इसकी क्या वैल्यू होगी। देखिए ये आ गया, तो हम मार्केट वैल्यू लिखेंगे अपने खुद के प्रोडक्ट की market value of sugar cane, market value of sugar cane produce at own farm, ठीक है, कि भाई हमने खुद के फार्म पर जो प्रोड्यूस किया उसकी कॉस्ट क्या होगी। देखिए टोटल हमने कितना प्रोड्यूस किया था, सिक्स थाउजेंड इंटू यहाँ पर एवरेज प्राइस कितना निकला था टू एट्टी टू, तो six thousand into two eighty two. भाई जो हमने खुद के फार्म हाउस पर जो प्रोड्यूस किया शुगर केन उसका मार्केट वैल्यू यहाँ पर निकल आएगा, ये आ गया सिक्सटीन लाख नाइन्टी टू थाउजेंड, ठीक है। इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा sixteen lakh ninety two thousand. अब हम इसमें से क्या लेस कर देंगे, लेस कर देंगे भाई जो भी हमारी कॉस्ट आई थी इसको प्रोड्यूस करने में, ठीक है।
Cost of sugar cane produce at own farm, ठीक है भाई, खुद के फार्म पर जो प्रोड्यूस करने की हमारी कॉस्ट आई थी, देखिए यहाँ पर दिया था क्वेश्चन में कितना था ये, थर्टीन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, कि भाई ये खुद के जो हमने सिक्स थाउजेंड क्विंटल परचेज किया है शुगर केन, उसके लिए हमें थर्टीन लाख ट्वेंटी थाउजेंड का यहाँ पर एक्सपेंस करना पड़ा, कॉस्ट आया है। तो भाई इसको हम कॉस्ट को लेस कर देंगे थर्टीन लाख ट्वेंटी थाउजेंड को। देखिए तो यहाँ पर जो हमारा agriculture Income है वो निकल आएगा, कितना आएगा, थ्री लाख सेवेंटी टू थाउजेंड। देखिए इसको समझिए निकला कैसे। देखिए अब भाई जो हमने खुद के जब हमने फार्म पर प्रोड्यूस किया तो हमें कॉस्ट सिर्फ कितनी लगी है, थर्टीन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। बट अगर हम इसी सिक्स थाउजेंड को मार्केट से परचेज करते तो हमें वो कितने मिलता, सिक्सटीन लाख नाइन्टी टू थाउजेंड में। इट मीन्स जितना हमारा पैसा सेव हो गया वो हमारे लिए क्या हो गया, हमारा agriculture Income. देखिए तो एक तो हमारा फाइंड हो गया agriculture Income निकल आया, हमें सेपरेटली agriculture और नॉन agriculture फाइंड करना था। agriculture कितना आ गया, three lakh seventy two thousand rupees. अब हम फाइंड करते हैं नॉन agriculture, ठीक है। तो हमें यहाँ पर टोटल प्रॉफिट गिवन था, देखो टोटल प्रॉफिट कितना गिवन था, देखिए टोटल प्रॉफिट था during the previous year five lakh का, वही फाइव लाख टोटल था। अब अगर देखिए अगर हम टोटल में से agriculture को अगर हम लेस कर दें तो जो रिमेनिंग होगा वो हमारा कौन सा प्रॉफिट होगा, नॉन agriculture. तो लेस कर दो इसमें से भाई agriculture प्रॉफिट को टोटल में से three lakh seventy two thousand less कर दीजिए, ठीक है। तो रिमेनिंग कितना बचेगा, रिमेनिंग बचेगा वन लाख ट्वेंटी एट थाउजेंड। तो वन लाख ट्वेंटी एट थाउजेंड हमारा क्या आ गया, नॉन agriculture Income. देखिए बस यही दोनों चीजें हमें फाइंड करनी थी, agriculture Income और नॉन agriculture. तो agriculture Income कितना आया, three lakh seventy two thousand, और नॉन agriculture आया one lakh twenty eight thousand. I hope clear होगा आपको ये, ठीक है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, illustration 9, ठीक है। चलिए देखिए यहाँ पर क्या दिया है, a factory manufactures certain goods which require such agriculture raw material which is not available in the market, ठीक है। तो भाई एक फैक्ट्री कुछ गुड्स को प्रोड्यूस कर रही है और उसमें जो रॉ मटेरियल चाहिए वो मार्केट में अवेलेबल नहीं है। Hence the factory itself grow it on which the following expenses are incurred. तो जो रॉ मटेरियल चाहिए था वो मार्केट में नहीं मिला, तो फैक्ट्री ने क्या किया है, उसको खुद ही अपने फार्म पर प्रोड्यूस कर लिया है, ठीक है। तो यहाँ पर किसका पार्ट आ गया, agriculture activity. Ploughing expenses 2800, manure 3200, seeds आया भाई 1000 का, इरिगेशन एक्सपेंसेस हुए हमारे 1800 के, wages of agriculture labour 4000 पे किया, ground rent 1200, other agriculture expenses 1400।
Besides the above expenses, the assessing officer assessed a reasonable amount of profit on the above work to be 6,000. भाई जो हमारे जितने भी agriculture एक्सपेंसेस हुए हैं, इसके साथ ही साथ जो असेसिंग ऑफिसर था, ठीक है, उसने पहले ही वैल्यूट कर दिया कि भाई इस पर जो प्रॉफिट है एज्यूमिंग वो कितना है, सिक्स लाख, वो सिक्स थाउजेंड का, सॉरी, ठीक है। If the profit of the factory before the deduction of the above expenses is rupees eighty thousand, तो यहाँ पर बताया गया कि भाई अगर हम इन एक्सपेंसेस को डिडक्ट नहीं करते हैं तो जो फैक्ट्री का प्रॉफिट है वो था eighty thousand. Compute agriculture income and business income. It means यहाँ पर भी हमें agriculture और नॉन agriculture दोनों सेपरेटली फाइंड करनी है, ठीक है। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। देखो तो यहाँ पर सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो हम भाई अपना ये एक्सपेंसेस देख लेते हैं कि आखिर टोटल एक्सपेंसेस कितने आए हमें, ठीक है। और जो हमने रॉ मटेरियल क्या किया है, खुद प्रोड्यूस किया है, तो उसका मार्केट में क्या वैल्यू, हम यही फाइंड करते हैं ना कि भाई मार्केट में जो वैल्यू होती है हमारे, जो हमने रॉ मटेरियल परचेज या जो भी गुड्स परचेज परचेज किया हो, फिर उसको हम कंपेयर करते हैं मार्केट की वैल्यू को अपने एक्सपेंसेस से। और भाई जितनी ज्यादा मार्केट वैल्यू होती है प्रोडक्शन एक्सपेंसेस से, वो हमारी क्या होती है, agriculture Income, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर हम फाइंड करते हैं। देखिए यहाँ पर क्या क्या एक्सपेंसेस हैं। सबसे पहले हमारा आ गया प्लोइंग एक्सपेंसेस, कितना था, ट्वेंटी एट हंड्रेड, ठीक है। मैन्योर, ये देखिए सारे agriculture से रिलेटेड ही हैं, थर्टी टू हंड्रेड, ठीक। सीड्स वन थाउजेंड, इरिगेशन, ठीक है, आपका ये है एटीन हंड्रेड। देन वेजेस दिया है आपने agriculture लेबर को फोर थाउजेंड, ग्राउंड रेंट ये आपने पे किया है twelve hundred, then other agriculture expenses, तो जो भी आपके agriculture से रिलेटेड अदर एक्सपेंसेस वो फोर्टीन हंड्रेड, ठीक है। अब भाई जो मार्केट वैल्यू होती है उसमें क्या इंक्लूड होता है, उसमें प्रॉफिट भी इंक्लूड होता है। भाई मार्केट वैल्यू क्या रहता है कि जितनी हमने कॉस्ट पर प्रोडक्शन किया है वो प्लस हम उसमें अपना प्रॉफिट ऐड कर दें तो हमारा क्या निकल आएगा, मार्केट वैल्यू। ऐसे समझिए, सपोज हमने कोई चीज फाइव हंड्रेड की बनाई है, ठीक है, हमें किसी चीज को प्रोड्यूस करने में कितने रुपए लगे, पांच सौ, तो हम पांच सौ में तो बेचेंगे नहीं, मार्केट वैल्यू क्या होगी, इसमें हम क्या ऐड करते हैं, अपना प्रॉफिट ऐड करते हैं। सपोज इसमें हमने प्रॉफिट हंड्रेड रुपीज ऐड किया तो मार्केट वैल्यू कितनी आ गई, सिक्स हंड्रेड। तो ऐसे ही अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इस जो सारे एक्सपेंसेस हैं इसमें प्रॉफिट ऐड कर लेंगे तो हमारा क्या निकल आएगा, मार्केट वैल्यू फाइंड हो जाएगी, ठीक है। चलो इन सभी में हम क्या ऐड कर लेते हैं, प्रॉफिट और लिख लेते हैं। तो देखो प्रॉफिट जो एक रीजनेबल है वो असेसिंग ऑफिसर ने ऑलरेडी दे दिया, कितना है, सिक्स थाउजेंड। आपको खुद से यहाँ पर कुछ कैलकुलेट करने की नीड नहीं है, खुद ही वहां पर गिवन है। तो सिक्स थाउजेंड प्रॉफिट ऐड कर लो तो भाई जो मार्केट वैल्यू होगी आपकी रॉ मटेरियल की, ठीक है, वो निकल के आ जाएगी। Market value of raw material जो आपने खुद प्रोड्यूस किया है उसकी वैल्यू आपकी यहाँ पर फाइंड होके आ जाएगी, ठीक है।
रॉ मटेरियल सभी को हम ऐड करेंगे तो ऐड करने पर यहाँ पर टोटल आएगा twenty one thousand four hundred. Clear? तो ये क्या आ गई, market value of raw material produce at own farm, कि भाई जो हमने खुद के फार्म पर जो हमने मटेरियल प्रोड्यूस की है उसकी मार्केट में कितनी वैल्यू है, twenty one thousand four hundred. Clear है यहाँ तक? चलिए अब हमें यहाँ पर क्या निकालना था, agriculture और नॉन agriculture दोनों को अलग अलग फाइंड करना था, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बोला गया था कि फैक्ट्री का जो टोटल प्रॉफिट था, अगर हम विदाउट एक्सपेंसेस इन सब एक्सपेंसेस को डिडक्ट ना करें तो कितना था, एट्टी थाउजेंड। अब इस एट्टी थाउजेंड में भाई हमारे रॉ मटेरियल की कितनी वैल्यू है, twenty one thousand four hundred. It means हम टोटल में से अगर अपना agriculture वाला पार्ट माइनस कर दें तो जो रिमेनिंग वैल्यू आएगी वो हमारा क्या हो जाएगा, बिजनेस इनकम, है ना। चलिए देखिए इसको कर लेते हैं, देखो तो अपना आ जाएगा टोटल जो प्रॉफिट है वो कितना दिया था, टोटल प्रॉफिट गिवन था एट्टी थाउजेंड का, ठीक है। इसमें से हम क्या लेस कर रहे हैं, इसमें हम लेस कर रहे कॉस्ट ऑफ रॉ मटेरियल। जो भी हमारे रॉ मटेरियल की वैल्यू थी जो हमने खुद प्रोड्यूस किया था उसको हम लेस कर रहे हैं। कॉस्ट नहीं, यहाँ पर अपना क्या आएगा, ये कॉस्ट तो सिर्फ एक्सपेंसेस आएंगे, मार्केट वैल्यू, ठीक है। मार्केट वैल्यू क्या आ जाएगा, market value of raw material. चलिए यहाँ पर हमारा आ गया market value of raw material produce at own farm, कि भाई खुद के फार्म पर हमने प्रोड्यूस की, कितनी आई थी इसकी मार्केट वैल्यू, twenty one thousand four hundred. Less कर दीजिए twenty one thousand four hundred, ठीक है। लेस करते हैं इसको तो कितना आ जाएगा, यहाँ पर आएगा fifty eight thousand six hundred. तो जो fifty eight thousand six hundred rupees निकला है हमारा क्या हो गया, बिजनेस इनकम। कौन सी इनकम हो गई है, बिजनेस इनकम। देखिए तो हमें दो फाइंड करनी थी यहाँ पर वैल्यू, एक बिजनेस इनकम एक agriculture. तो बिजनेस इनकम हमारी यहाँ पर फाइंड हो गई है fifty six thousand eight hundred. Clear है ना। देखिए टोटल प्रॉफिट एट्टी थाउजेंड था और भाई जो टोटल प्रॉफिट था उसमें जो हमारे रॉ मटेरियल की मार्केट की वैल्यू थी वो कितनी थी, twenty one thousand four hundred. तो भाई टोटल में से हम अपने जो agriculture वाला पार्ट था उसको लेस करेंगे, ठीक है, तभी तो जाके भाई जो भी रिमेनिंग होगा वो किसका पार्ट होगा हमारा, बिजनेस इनकम का। बिजनेस इनकम आ गया। अब हमें क्या फाइंड करना है, अब हमें फाइंड करना है agriculture Income को। तो भाई agriculture Income जो भी प्रॉफिट है वो ऑलरेडी असेसिंग ऑफिसर ने कितना दे रखा था, सिक्स थाउजेंड दे रखा था। अगर ऐसे नहीं तो हम ऐसे भी फाइंड कर सकते हैं कि भाई जो भी मार्केट वैल्यू हमारे रॉ मटेरियल की, ठीक है, क्या है, जो भी हमारी मार्केट वैल्यू है रॉ मटेरियल की, मार्केट वैल्यू में से हम क्या लेस कर देंगे, मार्केट वैल्यू कितनी थी रॉ मटेरियल की, 21,400। अब हम इसमें से लेस कर देंगे भाई जो भी हमें कॉस्ट आई है, ठीक है, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, कि भाई हमें जो रॉ मटेरियल जो हमने प्रोड्यूस किया है अपनी ओन फार्म पर उसकी कॉस्ट कितनी आई है। तो कॉस्ट देखिए यहाँ से यहाँ तक अगर हम इस 6,000 को हटा दें तो ये बाकी रिमेनिंग क्या है, ये सारा कॉस्ट ही कॉस्ट है, ploughing expenses, manure expenses, seeds, irrigation, ground rent, wages, ये सारी क्या कॉस्ट है। तो इसका हम टोटल करेंगे तो ये जो टोटल होगा वो हमारा आएगा 15,400। कितना आएगा, 15,400। तो भाई अगर हम मार्केट वैल्यू में से जो टोटल मार्केट वैल्यू हम अपनी कॉस्ट को लेस कर दें तो जो रिमेनिंग आएगा कितना आएगा, 6,000। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, agriculture Income. वैसे ये ऑलरेडी दे ही रखा था कि agriculture प्रॉफिट देखिए कितना था, 6,000। इसको आपको वैल्यू नहीं भी करेंगे तो भी चल जाएगा, डायरेक्टली आप इसको पुटअप कर सकते हैं, ठीक है। आई होप आपको ये तीनों illustration बहुत अच्छे तरीके से समझ आए होंगे, ठीक है। अगर कोई भी आपका डाउट रहता, कुछ भी रहता तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, मैं ट्राई करूंगा जल्दी से जल्दी उसको रिस्पॉन्स करने का। थैंक यू हमारे साथ जुड़े रहने के लिए।